नमस्कार, स्वागत है आपका भारत मौसम ग्यान विवाग के तैन्रिक मौसम परीचर्चा में यहाँ पे हम बात करेंगे कि हमारा यो दच्छिड पश्चिम मानसोन है वो पुर्वी भारत या उत्तर पश्चिम भारत के कौन-कौन से राज्यों में आज आगे बढ़के पहुच चुका है और अगले आने वाले चार से पांस दुनों में बचो हुए राज्यों में यह मानसोन का पहुचेगा और उसी के साथ हम यह भी बात करेंगे कि हमारे कौन-कौन से राज्यों में अगले पास दिनों के अंदर भारी बारिस है भारी से अतिदिक भारी बारिस होने वाली है अगर एक नजर हम कल के रेंफॉल की बात करें तो कल हमें एक्स्ट्रेमली हेवे याने के 20 सेंटिमेटर से ज्यादा की बारिस करनाटक के दछड़े हिस्से में करनाटक के तटिये इलाकों में देखने को मिली है जबकि भारी से अतिदिक भारी बारिस है यानि कि 12 से 20 सेंटिमेटर तक की बारिस तमिलाडू, केरल, उडिशा, तेलंगाना, महरास्ट्रा के तटिये इलाकों के साथ साथ उत्तर उत्तरी भारत में पश्यमी मत्रदेश, पुर्वी राजस्थान, पश्यमी उत्तर प्रदेश और उत्तर खेंड के कुछ एक स्थानों पर देखने को मिली है जिसकों की हमने ओरेंज कलर से दर्फाया हुआ है वहीं पर भारी बारिस यानि की 6 से 12 सेंटिमीटर तक की बारिस जो है वह हमें पंजाब, सौराष्ट्रा, पुर्वी उत्तर प्रदेश, बिहार, किसासाथ, पुर्वी मत्रदेश, 36 गड़, कुष्ठान प्रदेश और उत्तर पुर्वी राज्यों के हमें आसाम में घाले और मद्ध महरास्ट्रा में एक आद इस्थानों पर देखने को मिली है और अगर हम मानसून की बात करें तो आज जो ये मानसून है इस मैप के माध्यम सा अगर हम देखें तो इसमें जो हमारा ब्लिव कलर का लाइन है वो हमें ये दरसाता है कि ये मानस मानसून जो है राजिस्तान के कुछ एक और ज्यादा इस्थानों तक पहुच चुका है उसे के साथ इस मानसून ने आज मद्य प्रदेश के अधिकांस बचे हुए इस्थानों को कवर कर लिया है और इस मानसून ने आज जो है बिहार के कुछ एक और जिलों तक ही पहुच च उसे के साथ पश्यमी उत्तर प्रदेश और पुर्वी उत्तर प्रदेश के भी उसने कुछ जिलू को कवर किया है और आज ये मानसून उत्राखंड, हिमाचल प्रदेश, जम्बू, कस्मीर, लद्दाक इन सभी छेत्रों के अधकान्स इस्थानों को इसने कवर कर लिया है जै सारी परिस्थितियां जो हैं वो काफी ज्यादा अनुकूल है यानि कि 2-3 दिनों के अंदर ये हमारा मानसून पश्यम बंगाल के बचे वे स्थानों में, जहारखंड के बचे वे स्थानों में, बिहार के बचे वे स्थानों में, उसी के साथ साथ लगभग उत्तर प्रदे और पंजाब के भी कुछे किस्थानों में ये पहुचने वॉला है। पुर्वी आसाम जबकि एक और सर्कुलेशन बंगलादेश को उपर बना हुआ है। पुर्वी भारत की बात करें कि कौन कौन से प्रदेशों में ये भारी बारी समय देखने को मिलेगी। अगर हम पुर्वी भारत की बात करें तो पुर्वी भारत में मुख्रोप से जो हमारा उडिशा है। वहाँ पर आज हमें भारी समय भारी बारिस मिल सकती है। कल जो है जबकि उडिशा में कल 28 और 29 तारिक को भी और उसे के साथ 37 तारिक तक ये भारी बारिस का दोर जारी रहेगा। एग जुलफ के बात से इस पूरे पूरी भारत में भारी बारिस में काफिजा कमी आने वाली है। पश्यमी भारत की बात करें मुख्रूप से अगर हम महराफ्टरा की बात करें तो महराफ्टरा के जो तटिये इलाके है या गोवा का छेतर है और उससे लगे वे मद्ध महराफ्टरा के जो घाट इलाके हैं वहाँ पे भारिष सहते दिक भारिष अगली पांचोई दिन हमें लगातार देखने को मिलती रहेगी इस रीजन में जबकि जैसा कि हम देख सकते हैं कि 29 जून से ही जो हमारा दच्छडी प्रयादीप है उससे लगा हुआ विधरवा मराठ वड़ा के जो इलाके हैं जो कि ग्रीन कलर में दरसाएगे हैं यहाँ पर कोई भारी बारिस होने की सं साथ परशमी, मत्परदेश, पुरवी, राजिस्थान में और उत्रहएजिस्टान में देखने को मिल सकते हैं जिसको कि हमने एलो कलर में दरसाया हुआ है trimmed Past Choice हैतिदिक भारी बारिस 36 गड़ पंजाब हर्याना उसे के साथ हिमाचल प्रदेश, बिहार और उत्रपूर के राज़ों में ये भारी बारिस देखने को मिलेगी उत्रप्रदेश, उत्राखंड, गुजरात रिजन के लिए हमने औरेंज अलर्ट जारी किया हुआ है जबकि बाकि सभी उत्री भारत के राज़ों के लिए हमने एलो अलर्ट जारी किया हुआ है वहीं पर अगर हम 29 जोन की बात करें तो ये 29 जोन को बारिस में पूरे के पूरो उत्र भारत में काफी ज़्यादा एक बढ़ोत्री होने वाली है जबकि वहीं पर पंजाब, हिमाचल प्रदेश, जम्बू डिवीजन, मद्द प्रदेश, जहारखन, पश्चम, मंगाल ये उत्र पूर्वी राज़ों में ये भारी बारिस हमें देखने को मिलेगी ये बारिस जो है तीस तारिक को भी हमें भारी सातेदिक भारी बारिस हर्याना, दिल्ली, पश्चमी उत्र प्रदेश और पूर्वी राज़स्तान में देखने को मिलेगी बिहार, जहारखांड, उत्राखांड और हिमाचल प्रदेश के कुछ एक स्थानों पर देखने को मिलेगी आज 27 जून को हमारा जो करनाटक के तठी इलाके हैं वहाँ पर एक्स्ट्रीमली हेवी रेनफॉल भी हो सकती है यानि कि कुछ एक स्थानों पर हमें ये बारिस 20 सिंटीमीटर से ज़्यादा भी देखने को मिल सकती है जिसके वज़े से हमने वहाँ पर एलर्ट जारी किया हुआ है और अगर हम भारत के अन्य स्थानों की बात करें मुख रूप से दच्छडी प्रहदीप में जैसा कि हमने देखा हलके समध्यमिस्टर की बारिस आज अने कि स्थानों पर कल के बास से वहाँ पर बारिस में थोड़ी कमी आएगी पूर्वी भारत में उसे लगे हुए मद्ध भारत और उत्तर भारत के अधिकान स्थानों पे हलके समध्यमिस्टर की बारिस का दौर अने कि स्थानों पे अगले 500 ही दिन हमें लगातार देखने को मिलेगा उसे के साथ उत्तर पूर्वी राज्यों में और उत्तरपश्चिम भारत के पहाड़ी इलाकों में भाल के समध्य में उस्तर का बारिस का दौर लगातार हमें देखने को मिलेगा मौसम की और अधिक जानकारी के लिए आप हमारी IMD की वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं यूटूब चैनल, फेस्बुक पेज और ट्विटर पे भी हमें फालो कर सकते हैं धन्यवाद